हरे कृष्णा सो अभी तक हमने 2.35 तक कर लिया है हम डीटेल में भगवत गीता पढ़ रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि भगवत गीता समझ नहीं आ रहे हैं तो यह उन सभी के लिए बहुत अच्छे से मैं बता रही हूं और इसके पहले के आप जो श्लोकाज शूटे हैं अब भगवत गीता प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं तो आज हम पढ़ने वाले हैं भगवत गीता 2.36 तो आये श्लोकाज में चलते हैं पटाफट अवाच्वादाश बहून वदेश्यंतितवाहिता इसका मतलब क्या है अवाच्वादाश मतलब अनकाइंड वर्ड्स जो नहीं बोलने वाली चीजें हैं वो भी लोग बोलेंगे बहून मतलब बहुत सारे लोग वदिश्यंति बोलेंगे तवाहिता मतलब तुम्हारे बारे में ये भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कह रहे है कि अगर तुम युद्ध नहीं करोगे तो बहुत सारे लोगlock unkind words बोलेंगे तुम्हारे बारे में निंदन तस्तव साम अर्थ्यम निंदन वो निंदा करेंगे किसकी तव सामर्थ है तुम्हारे सामर्थ की निंदा करेंगे ये नहीं बोलेंगे कि out of compassion अर्जुन ने छोड दिया है युद्ध कि मेरे भाई मेरे ग्राइन फादर ये सब मारे जाएंगे वो लोग क्या कहेंगे कि अर्जुन में तो शक्ती ही नहीं है जो महान धनुर्धर था उसमें तो अब सामर्थ ही नहीं बचा है ऐसी बातें लोग करेंगे ततो दुख तरम नुकिम तो फिर भग चोड़ रहे हो बट लोग क्या समझेंगे कि तुम्में तो सामर्थ ही नहीं है तुम्में तो बल ही नहीं है अर्जुन तो डर के भाग गया युद्ध से तो आई अब इसका ट्रांसलेशन एक बार अच्छे से पढ़ लेते हैं यौर एनिमीज विल डिस्क्राइब यू इ तुम्हारी एबिलेटी की निन्दा करेंगे और तुम्हारी एबिलेटी में शब करेंगे कि तुम्में सामर्थ नहीं है वॉट कोड़ बी मोर पेइंफुल फोर यूben तो इससे जादा पेइंफुल और क्या होगा तुम्हारे लिए तो आगे परपर्टमे देखते हैं प् थे अज़ए देखके कि अरजुन के अंदर एसा नवी प्रटिकर ना ही बॉड़िली लेवल पर था। वो अपनी डूटीज को नहीं निभा रहा था। नहीं वो सोल के लेवल पर सुप्रीम लेवल पर देख रहा था। clear नहीं देख पा रहा था उसका bodily compassion था तो ये देखे कि अर्जुन तो इतना ज्यानी है अर्जुन तो इतना महान धनुर्दर है उसके बाद भी वो ऐसी बात कर रहा उनका friend है, उनका भक्त है तो भी वो कैसे ऐसी बाते कर सकता है तो इस प्रकार से भगवान क्यों कर रहे हो तो उन्होंने बोल दिया था कि ये तो नॉन आरेंस जो होते हैं वैसे उनके अंदर ऐसा compassion होता है आरेंस के अंदर नहीं अभी आरेंस कौन होते हैं आरेंस होते हैं जो progressive values of life को को ध्यान में रखकर आगे बढ़ते हैं मतलब वो देखते हैं कि ultimate goal जो है हुनका spiritual realization वो कैसे प्राप्त होगा तो जब भी हम body में रहते हैं तो हमें body की जो duties होती है उसको भगवान को surrender करते हुए बिना उसका लाभ यहानी सोचे हुए हमें उस body की duty को perform करना होता और ऐसे दीरे duties को perform करते करते हमारी बुद्धी शुद्ध होती हैं bodily conception of life से निकलते हैं and then हम spirituality में आगे बढ़काते हैं तो यह आरेंस करते हैं आरेंस जो होते हैं वो सोच समझ के निर्ने लेते हैं कि ultimately क्या अच्छा है लेकिन जो non-areans होते हैं वो बिलकुल नहीं सोचते समझते हैं जैसे अभी आजकल की generation हो गई है जो भी मन में आया अच्छा लगा मेरी मरज जी पस वो चीज कर लेना है but that is not Aryan's behavior हमें हमारे लिए क्या ultimately अच्छा है उसको सोच कर करते हैं जो that is Aryan's behavior तो अर्जुन आरेन है अर्जुन आरे है अनारे नहीं है तो इसलिए भगवान शौक हो गए थे देखके now in so many words he has proved his statement against Arjuna's so-called compassion तो बहुत सारे words के साथ बहुत सारे श्लोकास जो अभी हमने देखे हैं भगवान ने प्रूव कर दिया है कि जो अर्जुन है अर्जुन का compassion क्या है so-called है वो real नहीं है वो मतलब ऐसा नहीं है कि उसको कुछ श्रेयस देने वाला अल्टिमेट गोल देने वाला है वो बीफिटिंग नहीं है आर्यंस के लिए तो इस प्रकार से अर्जुन को बहुत तरीके से भगवान ने बताया भी था कि जो सोल है तुम बॉडी को बॉडी को मार रहे हो सोल को नहीं और तुम अपनी ड्यूटी के लिए मार रहे हो है न तो तुम बॉडी को मार रहे हो सोल को नहीं सोल तो एटर्नल है उसको तो कभी कोई खताम ही नहीं किया जा सकता किसी भी प्रकार से तो इस प्रकार से बहुत अलग अलग चीज़ें अर्जुन को बता रहे हैं भगवान कर्म योग बताते हैं दिन ध्यान योग ज्यान योग भक्ति योग इस प्रकार से भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं और यह प्रूफ करते हैं कि जो उसका सो कॉल कमपैशन है वो सही नहीं है तो आगे देखते हैं हम भगवद गीता 2.37 तो आइए इसको पढ़ते हैं हतो वा प्राप्ष्य सी स्वर्ग जित्वा वा भोक्ष्य से महीम तो क्या बोलते हैं कि हतो अगर तुम मारे जाते हो तो तुम्हें स्वर्ग की प्राप्ति होती है अगर तुम बैटल फेल्ड में अगर तुम युद्ध में मारे जाते हो तो तुम्हें स्वर्ग की प्राप्ति होगी क्यों क्योंकि तुमने अपना कर्तव्य किया है है ना तुमने धर्म के विरुद्ध युद्ध किया है तुमने अधर्म के विरुद्ध युद्ध किया है तो तुम्हें स्वर्ग की प्राप्टी होगी अपनी duty परफॉर्म करने पे और जित्वावा भोक्ष से महीम और अगर तुम जीत जाते हो तो तुम्हें इतना बड़ नुटेया भोगने के लिए राज करने के लिए तो दोनों कि 받 been pendant तुम्हारा क्या है नुपसान नहीं तसमाम उत्तिस्त है इसलिए उठ जाू कॉंतेय इसलिए कुंती पुत्र है कुंती पुत्र अर्जन उठ जाओ जाओ युद्धाय करत निश्चयह और निश्चे करके युद्ध करो तो इसी प्रकार से हमें समझना है कि भगवान किस प्रकार से आपकी जो भी प्रेस्क्राइब ड्यूटी है उसके लिए आपको मोटिवेट कर रहे हैं कि उठ जाओ कौनते हैं वो बोल रहे हैं कि तुम्हें अपना जो ड्यूटीज है प्रेस्क्राइब ड्यूटीज उसको पफॉर्म करते हुए तो मुझे याद करते हो वो ड्यूटीज को पफॉर्म करो मेरे लिए ड्यूटीज पफॉर्म करो और उससे तुम्हारा अच्छा ही होगा हर तरीके से लेकिन अगर तुम अपनी duties perform नहीं करोगे so that would be ultimately sinful for you वो तुमारे लिए किसी भी प्रकार से लाबकारी नहीं होगा तो आगे इसका translation देखते हैं अच्छे से ओ सन अफ कुंती भगवान बोलते हैं कि हे कुंती पुत्र either you will be killed on the battlefield या तो तुम battlefield में मारे जाओगे and attain the heavenly planet और अगर battlefield में मारे तो heavenly planets मिलेंगे स्वर्ग मिलेगा और you will conquer and enjoy the earthly kingdom और या तो तुम जीत जाओगे और enjoy करोगे earthly kingdom को therefore get up इसलिए उठो with determination and fight determination के साथ उठो धृण निश्य के साथ उठो कि अब मुझे युद्ध करना है मुझे अपनी duty perform करनी है because इसी में मेरा ultimate benefit है इसलिए तुम उठो धृण निश्य के साथ और fight युद्ध करो तो परपट में श्रीला प्रभपात बिताते हैं even though there was no certainty of victory for Arjuna's side हाला कि यहाँ पर certainty नहीं थी कि Arjuna की victory होने वाली है हाला कि certainty तो थी क्योंकि स्वयम भगवान श्री कृष्ण थे और बहुत सारे हमने देखा था first chapter में यह बहुत सारे ऐसे indications मिल जाते हैं जिससे Arjuna की victory, Arjuna की जीत तै हो जाती है वो क्या-क्या indications थे तो पहला कि भगवान श्री कृष्ण स्वयम अर्जन के साथ है भगवान श्री कृष्ण कौन है माधव तो माधव जहां होते है उनकी पतनी भागय लक्षमी वो भी वही होती है तो भगवान जहां भागय भी वही है तो भागय किस के साथ है अर्जुन के साथ और अर्जुन जेस रत पे बेठे थे वो कोई normal रत नहीं था वो अगनी देव ने दिया हुआ था और जो उनमें फ्लाइग लगा हुआ था जंडा लगा हुआ था उनके रत में उसमें हनुमान जी का सिंबलम था मतलब जहां Rām جी होते हैं हनुमान जी भी होते हैं और हनुमान जी ने बगूत बड़ा कार्य किया था भगवान की help की थी Rām जी, Rām लीला में सिता माता को वापस लाने में कितनी help की थी पुल बनाने में, लंका जलाने में संजीवनी बूटी लाने में हर जगे वो भगवान के कार्य में उनकी क्या करते हैं सेवा करते हैं तो हर तरीके से अरजुन की विक्टरी निश्चित थी लेकिन अगर ये भी देखा जाए कि विक्टरी तो पता नहीं किसकी होगी जीत तो पता नहीं किसकी होगी then also he still had to fight तो भी उसको क्या करना था fight करना था for even being killed there he could be elevated into the heavenly plants क्यों फिर भी यूद करना था कि अगर वो मारा भी गया अगर अरजुन हार भी गया मारा भी गया तो भी वो elevate हो जाएगा heavenly planets में heavenly planets तो यहां से कहीं ज़्यादा अच्छे होते हैं हैना उधर पर इतने दुख का अनुभाव नहीं होता है जैसे एक तरीके की आप luxurious life समझ सकते हैं वहां पर वहां पर भी जन्म और मृत्यू होती है लेकिन वहां पर जो time होता है time frame होता वो बहुत जादा होता है human life से तो स्वर्ग भी ऐसा है कि आप एक particular समय तक वहां पर रहके जब तक आपके पुन्य कर्म चलेंगे आप वहां पर रहके और वापस धर्ती में आ सकते हैं लेकिन जो स्वर्ग में रहने वाले लोग हैं उनकी बुद्धी हम से कहीं ज़्यादा intelligent होते हैं वो लोग तो एक तरीके से उनका elevation ही हो रहा है स्वर्ग लोग में तो इस तरीके से भगवान बोलते हैं अर्जुन को कि तुम्हारा हर तरीके से भला है इसलिए तुम उठो तस्माद उत्तिस्ट कॉंते हैं इसलिए कॉंते है कुंती पुत्र उठो और युद्धाय कृत निश्चया मतलब निश्चय के साथ रड़ निश्चय के साथ युद्ध करो सो यहीं पर हम फिनिश करते हैं नेक्ट श्लोक में मिलते हैं हरे कृष्ण अगर आपके जो भी कॉमेंट्स वगर हैं आप पूछ सकते हैं कॉमेंट बॉक्स पे अगर आपके डाउट्स हैं कुछ सजेशन है तो प्लीज बताईए हरे कृष्ण